अब हम क्वेश्चन नंबर सेवेंथ देखते हैं। अब ऐसा क्वेश्चन दिया हुआ है तो आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया है, तो बट आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो आपको पता है कि जब ऐसी कोई ब्रैकेट के बाहर चीज़ दी होती है, कोई भी साइन नहीं है इधर पे सेपरेट होने का, तो इसका मतलब मल्टीप्लाई में है। तो फोर अपॉन फाइव को पहले हम एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर फोर अपॉन फाइव को हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखते हैं इसको कैसे करेंगे। X equals to four upon five का जब हम एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर अपॉन फाइव एक्स हो जाएगा, और जब टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका four upon five into ten होगा ये, ठीक है। तो फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, टू इंटू फोर करेंगे तो क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा। Eight plus four x upon five. अगर आप चाहते तो इसका डायरेक्ट मल्टीप्लाई भी कर सकते फोर अपॉन फाइव का टेन से, बट हमने इसलिए नहीं किया क्योंकि नीचे फाइव था और ऊपर टेन था, तो आराम से ये कट सकता था, इसलिए हमने इसको सिंपल फॉर्म में कर लिया। इक्वल्स टू एक्स हो गया। अब फाइव है तो हम इसको इस साइड ट्रांसपोज कर देंगे, इसका साइन चेंज हो जाएगा, तो ये प्लस में है, इधर पे जाके ये नेगेटिव में हो जाएगा। तो x minus four x upon five equals to eight. अब हमें क्या करना है, एलसीएम लेना पड़ेगा। एक्स के नीचे कुछ नहीं है तो हम वन मान लेंगे, तो एलसीएम लेंगे तो क्या आ जाएगा, एलसीएम फाइव का फाइव आ जाएगा, और ऊपर भी नीचे भी फाइव से मल्टीप्लाई किया करेंगे हम, क्योंकि वन के टेबल में फाइव फाइव बार आता है और ऊपर भी हमें फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो फाइव एक्स आ जाएगा और minus four x equals to eight. इसमें से फोर एक्स माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, x upon five equals to eight. अब जो इधर पे फाइव बचा हुआ है ये किसमें है, ये इधर पे है डिवाइड में, इधर पे जाके ये हो जाएगा मल्टीप्लाई में, तो एट इंटू फाइव कितना हो जाएगा, फोर्टी। तो x की वैल्यू आ गई हमारी फोर्टी। अब जो वैल्यू आई है हम इसमें रख के देखेंगे हमारे इक्वेशन में, क्या हमने जो वैल्यू फाइंड की है वो सही है, हम वेरीफाई करेंगे। तो हमारा क्वेश्चन क्या था, x equals to four upon five x plus ten. तो हियर x equals to क्या है, फोर्टी है। Forty equals to four upon five forty plus ten. तो ये आ जाएगा फोर्टी प्लस टेन करेंगे तो क्या हो जाएगा, fifty into four upon five. तो फाइव वन ज़ा फाइव और ये हो जाएगा टेन। तो फोर इंटू टेन क्या हो जाएगा, फोर्टी इक्वल्स टू फोर्टी। तो मतलब कि क्या है, L H S equals to है आर एच एस, मतलब जो हमने वैल्यू फाइंड की थी वो एकदम सही है, हमने वेरीफाई वेरीफाई करके ये बता दिया। अब मैं आपको एट्थ क्वेश्चन में मिलती हूँ। I hope आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।